हेलो फ्रेंस अगर आप धनबाद में सस्ता एवंग अच्छा प्लॉट खरीदना चाहते हैं बट आपके पास प्लॉट खरीदने के लिए एक बार में पूरे पैसे नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो डिटेल्स में स्टार्ट करने से पहले आपको प्लॉट का कुछ की पॉइंट्स बता देती हूँ फॉर्स तिंग ये है कि प्लॉट सीन्टी फ्री है प्योर जेनरल प्लॉट है विद फुल पोजिशन एंड अपडेटेड पेपर के साथ सेकेंड ये है कि आप उनली 50% पेमेंट पे ही प्लॉट का रेजिस्ट्री एंड पोजिशन करवा सकते हैं फॉर्ड पॉइंट ये है कि बाकी पेमेंट्स 24 महीने के असान मासिक किस्तों पर पे कर सकते हैं वो भी बिना किसी इंट्रेस्ट के ऐसी सुबीधा प्लॉट खरीदने के लिए पूरे भारत में कहीं नहीं मिलेगी आपको फॉर्थ पॉइंट ये है कि आपको प्लॉट पे 44 फीट, 40 फीट एवंग 25 फीट के चौड़ी-चौड़ी सड़के मिल जाती है फिप्थ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि प्लॉट में 44 फीट का एंट्रंस गेट डायरेट हाइवे से है जो कि इंडिया का दूसरे सबसे बड़े हाइवे एनेस्टू में है जो कि कोलकाता से दिल्ली को कनेट करती है चलिए अब बाकी के डिटेल्स देखते हैं जैसे कि प्लॉट लोकेशन, प्राइस, फैसिलिटीज, कनेक्टिविटी एंड प्लॉट बॉकिंग प्रोसिजर जैसे कि आप सभी जानते हैं पुराना धनबाद एरिया एर एंड वाटर पलूशन से भर चुका है इसलिए गम्मेंड ने तोपचांची के साफ एंभाइर्मेंट एंड कनेक्टिविटी को देखते हुए ग्रेटर धनबाद के रूप में बसाने का प्लान किया है सबसे अच्छी बात यह है कि इस एरिया के तोपचांची वाटर बोर्ड को सरकार ने टूरिस्ट अट्रक्शन एंड वाइल लाइब सेंचुरी बनाने का प्लान किया है जिससे ये एरिया बहुत तेजी से डेबलप हो जाएगी इस एरिया में अभी प्लाट प्राइस बहुत ही कम है अगर आप इन्वेश्टमेंट के नजरिये से देखेंगे तो कुछ सालों में प्लाट में आपको लाखों का रिटर्न मिल सकता है और सबसे अच्छी बात ये है कि हमारा प्लाट लोकेशन भी इसी एरिया में है जो कि तौप चांची और राजगंच के बीच में है यहाँ पर आप अपने सपनों का घर भी बना सकते हैं या फिर आप इन्वेश्टमेंट के लिए भी ले सकते हैं यहाँ पर मिनिमम प्लॉट साइज 600 स्क्वाइर फिट, 1200 स्क्वाइर फिट, एवंग 2400 स्क्वाइर फिट का है यहाँ पर आप डुपलेक्स या फिर सिंपलेक्स मकान बहुत ही कम बजेट में बना सकते हैं चलिए अब देखते हैं इस gated society के अंदर क्या-क्या सुभीधाएं उपलब्ध हैं यहाँ पर 40 feet का main road, 25 feet का branch road दिया गया है drainage, street light, electricity, health and fitness को देखते हुए jogging के लिए park, बच्चों के खेलने के लिए playground, water reservoir के लिए एक तलाब भी दिया गया है plot के चारो तरफ, outer boundary wall, security 24 into 7